दोस्तों आईपीएल के ऊपर आज के दिन कुल 10 बड़ी अपडेट निकल करके सामने आ रही है, जहां पे पहली अपडेट है Rcb टीम के नए प्लेयर्स को लेकर, इसके बाद Trade Window, Srh के नए कोच, चेन्नई सुपर किंग्स और भी कई सारी बड़ी अपडेट आईपीएल के ऊपर निकलकर सामने आ रही है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको इन सभी खबरों के बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन देंगे। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप आईपीएल से रिलेटेड कोई भी न्यूज सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पे फॉलो करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और वन बाय वन आईपीएल से रिलेटेड सभी न्यूज दे देते हैं। तो इस लिस्ट की पहली बड़ी अपडेट है रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम की तरफ से। तो Rcb टीम ने यहां पे माइक हेसन और संजय बांगर को हटा करके एंडी फ्लावर को अपना नया हेड कोच बना दिया है, जो कि पहले लखनऊ सुपर जायंट के हेड कोच थे, लेकिन अब Andy Flower Royal Challengers Bangalore team के नए हेड कोच बन चुके हैं। इसके बाद इस लिस्ट की दूसरी बड़ी अपडेट है सनराइजर्स हैदराबाद की टीम की तरफ से। तो सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने लगातार तीसरे साल अपने हेड कोच में बदलाव किया, जहां पे अब उन्होंने ब्रायन लारा को हेड कोच के पद से हटा करके डेनियल विट्टोरी को अपना नया हेड कोच बना दिया है। डेनियल विट्टोरी पूर्व में Rcb के हेड कोच रह चुके हैं, लेकिन अब वो हैदराबाद के हेड कोच का कार्यभार संभालेंगे। इसके बाद इस लिस्ट की तीसरी बड़ी अपडेट है जैक यानी कि जैक कार्लवे को लेकर, जो कि काफी बढ़िया स्पेशलिस्ट बल्लेबाज हैं और उन्होंने बताया है कि आईपीएल में वो कमबैक करना चाहते हैं। यानी कि जैक कार्लवे का मानना है कि वो आईपीएल में बढ़िया प्रदर्शन करके इंग्लैंड के व्हाइट बॉल टीम में अपना स्थान पक्का करना चाहते हैं और उन्होंने ये भी बताया कि इस साल के ऑक्शन में वो अपना नाम देने वाले हैं। इसके बाद इस लिस्ट की चौथी बड़ी अपडेट है चेन्नई सुपर किंग्स की टीम की तरफ से। तो चेन्नई सुपर किंग्स के सुपरस्टार स्विंग गेंदबाज दीपक चहर ने अपने ही टीम के शिवम दुबे को एक एक ओवर के मैच के लिए चैलेंज किया है। यानी कि दीपक चहर ने मजाकिया अंदाज में शिवम दुबे को चैलेंज किया कि वो दोनों आपस में एक एक ओवर का मैच आपस में खेल सकते हैं। इसके बाद इस लिस्ट की पांचवी बड़ी अपडेट IPL 2024 के लिए Rcb के कुछ बड़े टारगेट प्लेयर्स को लेकर। तो ये टीम ऑक्शन में उमरान मलिक को टारगेट करेगी, क्योंकि Rcb अपने स्क्वाड से हर्षल पटेल को बाहर कर रही है। और इसके बाद ये टीम बैकअप विकेट कीपर के लिए केएस भरत को टारगेट कर सकती है, क्योंकि Rcb हाईली चांस है अपने स्क्वाड से दिनेश कार्तिक को बाहर करेगी और इसके साथ ही विदेशी गेंदबाज के लिए ये team Mitchell Starc, Pat Cummins जैसे बॉलर्स को टारगेट करेगी और अगर ऑक्शन में आंद्रे रसेल जैसा बल्लेबाज आएगा तो Rcb रसल के ऊपर भी 8 से 10 करोड़ तक की बोली लगाने वाली है। इसके बाद इस लिस्ट की छठवीं बड़ी अपडेट IPL 2024 के पहले Trade Window को लेकर। तो IPL 2024 का पहला Trade Window ऑफिशियली स्टार्ट हो चुका है और इस Trade Window में अब कुछ बड़े प्लेयर्स जल्द ही ट्रेड होंगे और इस ट्रेड को लेकर के अंदर ही अंदर कई सारी आईपीएल टीमों के बीच बातचीत चल रहा है। इसके बाद इस लिस्ट की सातवीं बड़ी अपडेट है आईपीएल को ही लेकर के। तो आईपीएल के ऊपर रॉबिन उथप्पा ने काफी बड़ा बयान दिया और रॉबिन उथप्पा ने बताया कि इंडियन प्लेयर्स को बीसीसीआई को फॉरेन टी ट्वेंटी लीगों में पार्टिसिपेट करने देना चाहिए, जहां पे उथप्पा का मानना है कि जिस तरीके से अगले साल का world cup T twenty world cup होगा तो कुछ इंडियन प्लेयर्स को सीपीएल यानी कि कैरेबियन प्रीमियर लीग में भेजना चाहिए ताकि वो वहां के एटमॉस्फेयर को सही तरीके से भांप सके और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में टीम इंडिया की हेल्प कर सके। इसके बाद इस लिस्ट की आठवीं बड़ी अपडेट है राजस्थान रॉयल्स की टीम की तरफ से। तो राजस्थान रॉयल्स के रियान पराग ने बताया कि IPL 2020 उनके करियर का सबसे खराब फेज था, जहां पे रियान पराग के अकॉर्डिंग IPL 2020 में उनका परफॉर्मेंस काफी डाउन था, जिससे वो बहुत ही ज्यादा निराश थे। लेकिन अभी डोमेस्टिक क्रिकेट में इंडिया के लिए रियान पराग बैट बॉल दोनों से बढ़िया प्रदर्शन कर रहे हैं। इसके बाद इस लिस्ट की नवी बड़ी अपडेट है वर्ल्ड कप 2023 को लेकर। तो वर्ल्ड कप का फाइनल कंफर्म शेड्यूल अब जल्द ही रिलीज होगा, जहां पे इंडिया पाकिस्तान का मैच अब 15 अक्टूबर से घटा करके 14 अक्टूबर को कर दिया गया है। वहीं इस लिस्ट की दसवीं अंतिम अपडेट है India West Indies T twenty series को लेकर। तो भारत वेस्ट इंडीज के बीच चौथा टी ट्वेंटी मैच अब से कुछ ही दिनों बाद स्टार्ट हो जाएगा, जो कि रात 8 बजे शुरू होगा। तो ये था आईपीएल से रिलेटेड आज के दिन कुल 10 बड़ी अपडेट। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।